हलो दोस्तो यदु टीवी चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत है और आज हम सेक्टर 10 ग्रेटर नोईडा बैस्ट का नाइट व्यू दिखाने वाले हैं कि रात में सेक्टर 10 ग्रेटर नोईडा बैस्ट कैसा लगता है कैसा दिखाई देता है तो मैं कुमार आरे आपको को लिए चलता हूं और दिखाता हूं सेक्टर 10 ग्रेटर नोड़ा पैस्ट का व्यू कैसा लगता है और इसके साथ ही दोस्तों हमारे चैनल को अभी लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा उनका बहुत बहु तो उने सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें नोटिफिकेशन मिलते रहें हमारे जैसे ही नए वीडियो आते हैं तो इसलिए यह बहुत जरूरी है कि आप सभी इसको सब्सक्राइब कर लें तो ठीक है तो चलिए चलते हैं सेक यह महागुन मंतरा सेकेंड की विल्डिंग है आप इसे देखिए कि इसमें कितनी फैमिलीज रह रही है यह आप देख करके थोड़ा सा अनुमा लगा सकते हैं जहां लाइट जल रही है इसका मतलब वहाँ कोई न कोई फैमिली या कोई परसन रह ही रहा है और यह इसका गेट है एंट्री होती है यहाँ से यह एंट्री गेट है जहाँ से वहाँ से पाँ सकते हैं और अब हम पैट्रोल पंपर पहुंच चुके हैं ये लेफ्ट साइड में सी एंजी का पैट्रोल है और इस से आगे वाला ये जो पैट्रोल है यहां पर डीजल और पैट्रोल पढ़ता है और इसी में फ्री में हवा भी पढ़ती है और ये नाइट व्यू है कि रात में दूर से विल्डिंग्स कैसी दिखाई देती हैं कि किस तरह का महागुन मंत्रा किस तरह से अमात्रा और किस प्रकार से ATS की विल्डिंग्स दिखाई पढ़ रही है ये आप इस व्यू में देख सकते हैं अब हम अमात्रा पर पहुँच चुके हैं ये अमात्रा की बिल्डिंग्स है यहां से टर्न ले रहे हैं हम और यहां से टर्न लेने के बाद हम आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ने के बाद हमें जो बिल्डिंग्स दिखाई देगी वो ATS की बिल्डिंग है अब ये जो लेफ्ट साइड में बिल्डिंग्स दिखाई दे रही है ये ATS की बिल्डिंग्स है यहां पर कितनी फैमिलीज हैं जहां जहां लाइट जल रही है उससे अनुमान असानी से लग रहा है और यह राजेस पाइलेट चॉक की तरफ से ATS की विल्डिंग दूर से कैसी दिखाई देती है इसका व्यू हम आपको दिखा रहे हैं अब हम आपको कोको काउंटी की बिल्डिंग दिखा रहे हैं दूर से व्यू कैसा लगता है उपर इन्होंने लाइट्स लगा रखी हैं जो बहुत ही शुन्दर और सांदार तरीके से प्रदर्शित हो रही कोको काउंटी का नजदी की से व्यू है कि पास से ये कैसी दिखाई देती अब हम कोको काउंटी वाले रोड पर चल रहे हैं और यहां से ये बिल्डिंग कैसी दिखाई देती है इसका आप सीन देख सकते हैं और इसके लेट साइड में कौन कौन सी व्यूम्डिंग है एटी에स है सिखा की व्यूम्डिंग है। ये शारे व्यूम्ड़ी आपको दिखाई दे रहे हैं और कांटे का यहां से एंट्री होती है यहां पर बहुती सांदा लाइट्स लगी होई और अब दूर में जो दिखाई दे रहा है वो अर्हंत की विल्डिंग है अर्हंत покा वीऊ-कैसा आता है दूर से और कितनी फैमिली सिफ्ट हो चुकी है ये लाइट को देख करके आप अनुमान लगाएगे ये अर्यहंत का गेट है यहीं से एंट्री होती है और दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर दूर से कोको काउंटी और अलहंत का नजारा कैसा दिखाई देता है ये आप इस वीडियो में इस पस्ट रूप से अब हम एल आईजी फिलेट्स पर पहुंच गए हैं और वीडियो होता है यहीं पर समाब झाल झालsteinी आईजी और वीडियो होता है ये अजस्ट अलों कि घाल में दो जूप में और सेयर अजस्ट रखशे को भीडियोशशव हिलेखों में आईजी और से काई दोस्ट चालना तक इस वाल सिर्ट म्यां तोस्तों आयां आईजी बूस्तों आईएंग दोस्तों आई